तो दोस्तों आज की वीडियो樂 में बात करने वाले हैं MIUI 12 अप्देट के वारे में अभी latest kinkin devices को MIUI 12 idle ao मिला है, साथ में AOISE के वीडियोग बात करेंगे MIUI 12.5 अप्देट के वारे में तो तो किन किन डिवैसी को में तो किन डिवैसी को मिलेगा और कब तक देखने मिलेगा ? और इसके साथ ही दूस्तों बात करेंगे Xiaomi अभी कौन से latest mobile launch कर रहा है पता होगा कि Xiaomi Mi 10, Mi 11 अभी launch करने वाला है उनकी launch date कब हो सकती है क्या-क्या features देखने हो मिल सकते हैं और किस price में क्या processor बगरा हो सकता है इसके बारे में बात करेंगे और दोस्तों इसके साथ ही हम बात करेंगे अभी कुछ latest जो MIUI system app update देखने हो मिले हैं कैसे आपको download and install करना है तो दोस्तों यही कुछ सारी information आज की वीडियो में आपको देने वाला हूँ और अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है ताकि आपको मिल सके हैं मेरे वीडियो के update सबसे पहले तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कि MIUI 12 का update अभी latest kin devices के लिए release किया गया है तो इसके लिए मेरा एक OTA चैनल है MIUI 12 OTA उसे आप टेलिग्राम पर सर्च कर सकते हैं उस पर मैंने पहले अपडेट दे रखा है कि Poco M2 Pro Indian Stable Update 12.0.2.0 इसका recovery ROM link, OTA link ये सब आपको मिल जाएंगे तो description में भी आप चेक करेंगे वहाँ पर भी मिल जाएंगे और OTA चैनल जॉइन कर लेते हैं तो वहाँ पर भी इसी तरह के जो लेटेस्ट अपडेट आते हैं MIUI 12 से लेटेट वह मिल जाएंगे तो इसके साथ ही Redmi Note 7 और 7S Indian Stable Update 12.0.2.0 ये भी देखने को मिला है तो ये वाला चैनल आप जॉइन कर सकते हैं MIUI 12 Update और इस पर आपको सभी लेटेस्ट अपडेट देखने को मिल जाएंगे तो ये हो गई अपडेट की बात अब बात करते हैं MIUI 12.5 जो अपडेट है वो किन डिवाइस को देखने को मिलेगा तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में जब आप चेक करेंगे तो MI, Redmi, Poco जितने भी मोबाइल हैं उन सभी की आपको लिस्ट मिल जाएगी तो इसमें देखी Redmi अभी डिवाइस जो है उनमें दिखाएगा Redmi 7A, Redmi 6A और इस तरह से Redmi 8, Redmi 9 पूरी जो सीरीज है Redmi 10 आप देखते Redmi 10X, Redmi 10X 4G, Redmi 10X 5G तो Redmi Note 8, Redmi Note 8T, Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 9, Redmi 9S, Redmi 9 Pro Redmi 9 की पूरी सीरीज लगबक कवर की हुई है Redmi K30 जो सीरीज है वो भी यहां पर कवर हुई है और Poco F1, Poco F2, Poco X2, Poco X3, Poco X3 NFC तो Poco के आल्मोस्ट सभी डिवाइस इसमें और यहां पर Mi सीरीज आप देख सकते हैं Mi 6, Mi 8, Mi 9, Mi 9 Lite, Mi 9 SE, Mi Note 10, Mi Note 10 Pro, Mi Note 10 Lite, Mi CC 9, Mi CC 9 Pro, Mi CC 9, Mi 9T, Mi 10T, Mi 10T Pro यह सभी कुछ डिवाइसेस हैं तो Mi 12.5 की यह कुछ अपडेट लिस्ट है जो कि आपको जिन डिवाइसेस में देखने को मिलेगा अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहां पर Mi 11 लांच की तो Xiaomi अभी Mi 11 को लांच करने वाला है और इससे पहले ही अभी इसके जो काफी कुछ जो लीक्स हैं वो निकल के आ गए हैं कि किन कब तक ही यह जो लांच हो सकता है क्या कुछ फीचर से इसमें देखने को मिल सकते हैं तो काफी कुछ यहां पर लीक निकल के आए हैं तो जो यूट्यूब और ट्विटर पर Xiaomi के तरब से Mi 10i का एक वीडियो भी आ गया है तो Mi 10i से रिलेटेड भी काफी कुछ जो लीक्स हैं जो इमेजिस हैं जो इनफॉर्मेशन हैं काफी कुछ निकल के आ गई है दोस्तों Xiaomi के तरब से Mi 10i जो मुबाइल है वो एक बजट मुबाइल है और इसमें आपको 108 मेगा पिक्सल का कैमरा 750G प्रोसेसर देखने हो मिल जाएगा काफी अच्छा रिफ्रेस रेट 128 हर्ज का वो देखने हो मिल जाएगा इसके साथ ही दोस्तों और वी इनफोर्मेशन जो निकल के आई है उसमें सामिल है Mi 11 की प्राइसिंग तो 4500 यूवान, 4800 यूवान और 500 यूवान थ्री वेरियंट है इसके 8GV, 128GV, 8GV, 256GV और 12GV, 256GV तो ये थ्री वेरियंट आपको इस प्राइस में देखने हो मिलने वाले हैं 45,000, 48,000 और 52,000 इसके साथ ही यहां पर Mi 11 की जो Xiaomi के तरफ से इनफोर्मेशन है कि ये 28 December को लाँच हो सकता है और इसमें आपको जो 888 Snapdragon का latest processor है वो भी देखने को मिलेगा तो दोस्तो Mi 11 जो मुवाइल है वो थी flagship device है काफी दमदार फीचर्स हैं पर उसी के साब से उसकी pricing भी है Mi 10i से related information आई है कि इसकी release date जो है वो next year यानि 5th of January को होगी तो ये device काफी मज़िदार है दोस्तों क्योंकि budget price में आपको 108 megapixel का camera देखने को मिल जाएगा और आपको आपकी जो connectivity है 5G phone वाली आ जाएगी तो ये ही दोस्तों कुछ information है Mi 10i और Mi 11 से related और इससे related अगर कुछ और भी new update आता है तो वो भी मैं आपको provide कर दूँगा अब दोस्तों बात करें कि Mi 12 system app update की तो Mi 12 system app update पर काफी सारे वीडियो पहले मैं बना चुका हूँ तो वो आप जाके चेक कर लिजे फिलाल अभी जो मेरे latest वीडियो बनाए है geometry super wallpaper और snow mountain super wallpaper और MI 12.5 की features को आपको enable करना हो उसके लिए settings की latest APK वगरा तो ये सब आप मेरे चैनल पर जाकर के चेक कर सकते हैं digital app चैनल पर ये सब आपको मिल जाएंगे तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आयो तो इस वीडियो को like कर देजे अपने friends के साथ share कीजे और अभी तक चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो चैनल को भी subscribe कर लिजे क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह के amazing interesting वीडियो लेके आता रहता हूँ